नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 85 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 85 को। यह आपकी 7 February 2022 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम रचनात्मक लेखन को जारी रखेंगे और रचनात्मक लेखन के कुछ विषयों का अभ्यास करने वाले हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि आपके जो सेकंड टर्म के एग्जाम होंगे उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक रहेगा वो आपका रचनात्मक लेखन रहेगा। हिंदी का एग्जाम रहेगा 40 मार्क्स का, उस 40 मार्क्स में से 20 मार्क्स आपके रचनात्मक लेखन के रहने वाले। इसमें चार विषय दिए गए। पहला आपका अनुच्छेद लेखन, दूसरा आपका पत्र लेखन है। पत्र लेखन में आपके औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रकार के पत्र पूछे जा सकते हैं। तीसरा विषय आपका संदेश लेखन और चौथा विषय है आपका विज्ञापन लेखन। तो हम चारों विषयों का एक एक करके अभ्यास पहले कर चुके हैं। आज की इस वर्कशीट में इनमें से दो विषयों, विज्ञापन लेखन और संदेश लेखन है, उनका अभ्यास करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की और देखते हैं आज के हमारे टास्क को। तो आज हमें दो टास्क मिले हैं विज्ञापन लेखन के और दो ही टास्क हमें दिए गए हैं संदेश लेखन के। इसमें पहला जो हमारा टास्क है कि आपके क्षेत्र में, आपके इलाके में एक क्रिकेट अकादमी है, यानी कि क्रिकेट एकेडमी है, वो खुली है। उसके लिए 25 से 30 शब्दों में हमें एक आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है। क्लियर? यानी कि क्या करना है, हमें एक ऐड तैयार करनी है, विज्ञापन तैयार करना है। शब्द सीमा कितनी है, 25 से 30, यही रहेगा हमारा, ठीक। और आकर्षक होना चाहिए। जैसे विज्ञापन हम लिखते हैं उसमें क्या करना होता है, पहली चीज़ आपको आधा अंक तब मिल जाएगा जब आप उसको बॉक्स में लिखोगे, ठीक। दूसरी चीज़ जिसके बारे में वो क्लियर सबसे बड़ा होना चाहिए, साफ-साफ लिखा होना चाहिए, हो गया। तीसरी चीज़ कि उसमें हमें जो स्लोगन वगैरह लिखना वो अट्रैक्टिव होना चाहिए। चौथा, कुछ ना कुछ पिक्चोरियल हमें करना होता है, यानी कि चित्र वगैरह जितना हम बना सकते हैं वो बनाने होते हैं। तो अगर इतना भी कर लेते हो तो भी आपको लगभग पूरे अंक मिल जाते हैं। तो ये हमारा पहला टास्क रहेगा कि आपके इलाके में एक क्रिकेट एकेडमी खुली है, उसके लिए 25 से 30 शब्दों में हमें एक आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है। दूसरा क्या है विज्ञापन का, कि वृक्षों को बचाने की जानकारी देते हुए लोगों को जागरूक करने हेतु 25 से 30 शब्दों में एक उपयोगी विज्ञापन तैयार करना है। यानी कि हमें क्या करना है, जागरूकता फैलानी है पर्यावरण से संबंधित, ओके, वृक्षों को बचाने से संबंधित जागरूकता फैलाने के लिए एक मोटिवेशनल कह लीजिए, इसी प्रकार का हमें एक विज्ञापन देना है, ओके। तो ये हो गए हमारे दो विज्ञापन के टास्क। उसके बाद दो हमारे आज की इस वर्कशीट के टास्क रहेंगे संदेश लेखन के। संदेश हमें लिखना है। तो पहला हमारा टास्क है कि अपने मित्र को राज्य सत्र पर कला प्रतियोगिता में द्वितीय आने पर 30 से 40 शब्दों में एक बधाई संदेश लिखना है, ठीक। कला प्रतियोगिता है, कोई भी प्रतियोगिता होगी, जरूरी नहीं कि आप कला के अकॉर्डिंग कुछ भी लिखिए, मतलब इस प्रकार का आपका मैसेज रहना चाहिए, हमें अभ्यास करना है इसके साथ। दूसरा, रक्तदान कर, के, आ, करने पर बधाई देते हुए अपने चाचा जी को 30 से 40 शब्दों में एक संदेश लिखना है। अब जो संदेश लेखन होता है इसमें क्या करना होता है, पहली चीज़ ये भी आपका बॉक्स में होगा, ठीक, उसके बाद यहाँ पर हमें लिखना होता है संदेश, बधाई संदेश है तो बधाई संदेश लिख दोगे, अदरवाइज क्या लिखोगे, संदेश लिख दो, काफ़ी है, बड़ा सा लिखना है। यहाँ पे लिखना होता है आपको, यहाँ पर आप मतलब ये जो कोना है आप यहाँ पर लिखोगे जैसे दिनांक हो गई और समय, दो चीज़ें। सबसे पहले दिनांक लिखोगे जैसे 7 फरवरी 2022, उसके बाद उसके नीचे लिखोगे आप समय, ठीक। उसके बाद आप एक लाइन छोड़ करके, एक लाइन यहाँ पे आपने छोड़ी, उसके बाद यहाँ पर संबोधन हो जाएगा जैसे आदरणीय चाचा जी या प्यारे मित्र, ठीक, प्रिय मित्र, इस प्रकार से। फिर आपका संदेश है। संदेश क्योंकि 30 से 40 शब्दों में, तो हमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लिखना, एक भी लाइन ऐसी नहीं होनी चाहिए जो एक्स्ट्रा है, किसी भी लाइन को रिपीट नहीं करना, कम से कम शब्दों में, यानी कि 30 से 40 के आसपास शब्द हमें रखने हैं, उसमें लिखना है। और अंत में आपका जैसे प्रिय मित्र है या आपका भतीजा है, इस टाइप से आ, लिखने के बाद हमें अंत करना होता है, बस इतना सा ही लिखना होता है। तो चलिए इन टास्क को हम कंप्लीट करते हैं। तो हमारा पहला जो टास्क दिया गया, प्रश्न दिया गया, क्वेश्चन दिया गया कि आपके क्षेत्र में एक अकेडमी, क्रिकेट अकेडमी खुली है, उसके लिए 25 से 30 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन है वो तैयार करना। तो ये इस प्रकार का बन सकता है आपका। जुड़ने की आप ये पिक्चर नहीं लगा पाओगे, यहाँ पर आप विकेट बना सकते हो, यहाँ पे बैट बना सकते हो, बॉल बना सकते हो, इतना ही बनाया जा सकता है, ठीक। अगर नहीं बनता तो इसी टाइप से जैसे यहाँ पर दिया गया इस टाइप से कुछ बना सकते हो, उसमें कुछ और ऑफर आप लिख सकते हो, ठीक। तो इतना ही करना है, या फिर यहाँ पर आप उसका एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हो, जैसे रोहिणी सेक्टर 7 या कुछ भी आपने डाला तो वो डाल सकते हो, क्लियर। तो यहाँ पे हो गया आपके मोहल्ले के पास ही सेंचुरी क्रिकेट अकादमी, ये आपकी हेडिंग हो गई, हेडिंग सबसे बड़ी होनी चाहिए, बॉक्स पहले से बना हुआ है, खुल गई खुल गई, जिस तरीके से अट्रैक्ट करने के लिए होता है। बल्लेबाजी और गेंदबाजी के अलग अलग कोच, कम फीस उत्तम शिक्षा, आएँ और कुछ नया अनुभव करें, इस सप्ताह प्रवेश लेने पर किट फ्री दी जाएगी, ठीक। तो यहाँ पर आप एक और बना करके एड्रेस लिख सकते हो, क्लियर। तो यह हमारा पहला टास्क रहेगा। उसके बाद दूसरा जो हमारा टास्क है कि वृक्षों को बचाने की जानकारी देते हुए लोगों को जागरूक करने हेतु 25 से 30 शब्दों में एक विज्ञापन तैयार करना है, ठीक। तो यहाँ पे है अर्थ का कुछ करो, अर्थ मतलब ये इंग्लिश का शब्द हो गया, अर्थ पृथ्वी, अर्थ का कुछ करो वरना अनर्थ हो जाएगा। दुनिया में इंसान एकमात्र ऐसा प्राणी है जो पेड़ काटता है, उसका कागज बनाता है और उस पर लिखता है पेड़ बचाओ, सांसें हो रही कम, आओ पेड़ लगाएं हम। उसके बाद सौजन्य से पर्यावरण मंत्रालय दिल्ली सरकार की तरफ से ये ऐड दी जा रही है और इतनी हमारे शब्द बनते, ये हमारा टास्क पूरा हो गया। क्योंकि जागरूकता के लिए कि हमें पेड़ काटने से रोकना है और पेड़ नए लगाने चाहिए, तो इस प्रकार का आपका साधारण सा विज्ञापन रहेगा। इसमें आप पेड़ वगैरह भी बना सकते हो यहाँ पर या यहाँ पर, क्लियर। चलिए ये हो गए हमारे पहले दो टास्क जो विज्ञापन लेखन से संबंधित थे। उसके बाद हमारा तीसरा जो टास्क है अपने मित्र को राज्य स्तर पर प्रतियोगिता में तृतीय तृतीय था, द्वितीय था शायद, द्वितीय आने पर 30 से 40 शब्दों में बधाई संदेश लिखना है। ओके, प्रथम द्वितीय जो भी द्वितीय दिया गया तो वो हमें लिखना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने यहाँ पर नहीं किया लेकिन आपको करना है कि ये आपका बॉक्स में होना चाहिए। उसके बाद आप लिखोगे बधाई संदेश, उसके बाद आपका 7 फरवरी 2022 ये आपकी दिनांक हो जाएगी, समय 7 बजे सुबह। एक लाइन यहाँ पे आपकी ब्लैंक छूट जाएगी। उसके बाद प्रिय मित्र आसिफ, सर्वप्रथम तु, मैं तुम्हें राज्य स्तरीय प्रश्नोत्तरी है या फिर कला कर दीजिए, कला प्रतियोगिता दिया गया, कला प्रतियोगिता में द्वितीय आने पर बधाई देता हूँ। मुझे तुमसे ऐसी ही आशा रहेगी और मुझको तुम पर पूरा विश्वास है कि तुम इसके बाद भी अपना परिश्रम करना जारी रखोगे और इसी प्रकार से प्रत्येक प्रतियोगिता में ऐसे ही सफलता प्राप्त करोगे और विद्यालय एवं पूरे परिवार का गौरव बढ़ाते रहोगे। ठीक, यानी कि ये हमारा कंटेंट हो गया कि सबसे पहले मैं तुम्हें राज्य स्तरीय प्रश्नोत्तरी या कला प्रतियोगिता जो भी आप लिखना चाहो उसमें द्वितीय आने पर बधाई देता हूँ और मुझे तुमसे ऐसी ही आशा रहेगी और मुझे तुम पर पूरा विश्वास है कि तुम इसके बाद भी परिश्रम करना जारी रखोगे और इसी प्रकार से प्रत्येक प्रतियोगिता में ऐसी सफलता प्राप्त करोगे और विद्यालय और पूरे परिवार का गौरव बढ़ाते रहोगे। उसके बाद तुम्हारा मित्र श्याम, जो भी आपका नाम है ये आप लिखोगे, तो यह हो गया आपका संदेश, बॉक्स में जरूर होना चाहिए। उसके बाद फोर्थ हमारा टास्क रहेगा आज की इस वर्कशीट का लास्ट टास्क है कि रक्तदान करने पर अपने चाचा जी को बधाई संदेश हमें लिखना है। ठीक, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे संदेश, यहाँ पे आप बधाई संदेश भी लिख सकते हो। क्लियर। उसके बाद 7 फरवरी 2022 ये दिनांक हो गई, समय हो गया सुबह का 7 बजे। यहाँ पे एक लाइन आप खाली छोड़ोगे, ब्लैंक छोड़ोगे, आदरणीय चाचा जी आपका संबोधन हो गया। चाचा जी एक बार फिर से आपको रक्तदान करने पर शुभकामनाएं। रक्तदान द्वारा किसी का नवजीवन, किसी को नवजीवन देकर जो आत्मिक आनंद मिलता है उसका न तो कोई मूल्य आंका जा सकता है, न ही उसे शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है। आपके इस पुनीत कार्य पर मुझे गर्व है और आप सदा स्वस्थ और खुश रहें, ऐसी मेरी ईश्वर से कामना है। आपका भतीजा, उसके बाद आपका नाम आशीष विनय, जो भी आपका नाम है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, वेरी सून कि कोशिश करेंगे कि अभी इस वीक के बाद कि वर्कशीट है ज़्यादातर स्टूडेंट्स वो नहीं करेंगे क्योंकि वर्कशीट है उसके साथ कंटिन्यू नहीं करने वाले एटलीस्ट टेंथ के स्टूडेंट्स। तो हम आपके लिए हिंदी, इंग्लिश और सोशल साइंस में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसकी सीरीज़ लेकर के आएंगे। वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और 90 प्लस आप इजीली उन क्वेश्चंस के थ्रू स्कोर कर सकते हो। तो सीरीज़ के ऊपर अभी से वीडियोस कुछ आ चुके हैं, हालांकि पब्लिश नहीं किए, नेक्स्ट वीक से आपको वो वीडियोस मिलने शुरू हो जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.